दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है अगर आप सैमसंग का डिवाइस यूज़ करते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे ट्रिक दिखाने वाला हूँ, तो मेरा वीडियो यहाँ पे पूरा ध्यान से देखना। और ये ट्रिक जो है सभी सैमसंग डिवाइस में वर्क करेगी, चाहे बस एम सीरीज़ का हो, ए सीरीज़ का हो, जो भी डिवाइस आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं सैमसंग का, उन सभी में ये ट्रिक आपको देखने को मिलेगी। और ये बहुत ही कमाल की है और आपको इसके बारे में कोई नहीं बताएगा। और दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। मैं इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो क्या है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं एक ट्रिक दिखाता हूँ, लेकिन ये ट्रिक मैं आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगा। मैं यहाँ पे अपने, मैंने यहाँ पे लिखा है Rk News Tech, तो यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करूँगा, ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ मेरी गैलरी यहाँ पे ओपन हो जाती है, ठीक है। ये ट्रिक आप अप्लाई कर सकते हैं। मैं इस वीडियो के एंड में ये ट्रिक बताऊंगा कैसे आपने अप्लाई करनी है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे हिडन फीचर यहाँ पे दिखा देता हूँ डिवाइस का, जो कि मैं आपको यहाँ पे कहाँ पे मिलेगा मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए आपको सेटिंग पे जाना होगा, ठीक है। सेटिंग पे चले गए, सेटिंग पे जाने के बाद आपने जाना नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। यहाँ पे अकाउंट्स एंड बैकअप्स का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। यहाँ पे चले गए, यहाँ पे आपको मिलता है एक ऑप्शन, ठीक है, bring data from old device. दोस्तों ये फीचर बहुत ही कमाल का है, बहुत ही अमेजिंग है। तो ये आपने इनेबल कैसे करना है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, यूज़ कैसे करना है वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। और इससे क्या होगा, जैसे कि हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा, transfer your data, send data, receive data. मतलब कि इसके लिए आपको एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सैमसंग टू सैमसंग अपना डाटा ट्रांसफ़र कर पाएंगे विदाउट किसी एप्लीकेशन के। जैसे कि आप शेयर इट यूज़ करते हैं, इन शेयर जो भी जितनी भी ऐप्स आपकी शेयर वाली हैं वो सभी यूज़ करते हैं, लेकिन ये बहुत ही कमाल की है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, वो कौन से मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। सेंड करने के यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं आपको। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ सेंड डाटा, यहाँ पे आपको केबल का ऑप्शन भी मिलता है, केबल टू केबल भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी डिवाइस में, ठीक है। उसके बाद आप वायरलेसली मतलब कि वाईफाई के थ्रू भी सेंड कर सकते हैं। और ये बहुत ही कमाल, इससे क्या होगा, आपके डिवाइस जब आप सिक्योर मतलब इतने मतलब कि जब आप अपना डाटा शेयर करेंगे ना तो आपको वायरस आने का भी खतरा नहीं होगा। जैसे कि आप इन शेयर यूज़ करते हैं, उसे आपके डिवाइस में डिवाइस हैंग होता है, ठीक है, आपके डिवाइस में प्रॉब्लम आ जाता है, तो कई बार कहता है उसमें एड्स आना स्टार्ट होता है, आप बिल्कुल ही परेशान होते हैं उस एप्लीकेशन से। लेकिन यहाँ से बिल्कुल आप केबल पे क्लिक करेंगे तो आप केबल टू केबल यहाँ पे शेयर कर पाएंगे। अगर आपके पास केबल नहीं है, ठीक है, अगर आपके पास केबल नहीं है इस तरह की, तो आपने क्या करना है, बैक आना है, आपने वायरलेसली पे क्लिक करना है यहाँ पे, ठीक है। फिर आपने यहाँ पे कनेक्ट करना है। अभी यहाँ पे मैं जो है WiFi disconnect WiFi for faster, faster transfer, ठीक है, आपने यहाँ पे अपना वाईफाई पहले बंद कर लेना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने वाईफाई यहाँ पे बंद कर दिया, ठीक है, बंद कर दिया।
फिर जब मैं यहाँ पे कनेक्ट करूँगा ना तो अगले जो अगला अगर आपके पास दूसरा सैमसंग का डिवाइस है, आपने इसी सेटिंग में जाना है और रिसीव वाले ऑप्शन में जाना है, ठीक है। मैंने सेंड वाले ऑप्शन में किया क्लिक, आपने रिसीव वाले ऑप्शन में जाना है और आपको जो है वो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा और आप अपना डाटा सिक्योर तरीके से सेंड कर पाएंगे, ठीक है, किसी भी डिवाइस में। और ये इतना सुपर फास्ट वर्क करता है कि बिल्कुल आप बिल्कुल ही हैरान रह जाएंगे, इतना ज़्यादा फास्ट ये वर्क करता है ये ऑप्शन, ठीक है, समझ गए ना। और जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँ वायरलेसली, ठीक है, तो यहाँ से बैक आता हूँ, ठीक है, सॉरी यहाँ पे बैक आ जाता हूँ मैं। यहाँ पे यहाँ पे आप सेंड डाटा रिसीव, अगर आप रिसीव करें तो अपने रिसीव डाटा पे जाना है, ठीक है। अगर आप रिसीव, अगर आपका डिवाइस कौन सा है, एंड्रॉयड है, आईफोन, अगर आईफोन को ट्रांसफर करें या फिर विंडो फ़ोन, अगर आप विंडो फ़ोन में करना चाहते हैं तो विंडो फ़ोन वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जो है एप्पल फ़ोन में आईफोन में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आईफोन में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये बहुत ही कमाल की ट्रिक है। जैसे कि आपको पता है आईफोन में ये ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है, आईफोन डिवाइस यूज़ करते हैं, आईफोन का डाटा आप जो है सेंड नहीं कर पाते हैं, लेकिन इस ऑप्शन के थ्रू आप आईफोन को अपना डाटा सेंड कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं इस ट्रिक के थ्रू, ठीक है, इस ट्रिक के थ्रू, है ना कमाल का। और उसके बाद मैंने जैसे आपको बताया कि लास्ट ऑप्शन यहाँ पे Rk News Tech ये मैंने कैसे इनेबल की है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपने विजिट वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाना होगा, फिर आपने यहाँ पे एनी टेक्स्ट विजिट पे जाना होगा, फिर ऐड ऑप्शन में जाएंगे यहाँ पे, ठीक है, ऐड ऑप्शन में चले गए, ठीक है, ऐड ऑप्शन में चले गए, मैं आपको दिखा देता हूँ, चले गए। फिर आपने क्या करना है, यहाँ पे इस तरह का विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, आपने टेक्स्ट वाले ऑप्शन में जाना है, यहाँ पे अपना नाम लिख देना कुछ भी, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपने जाना है एक्शन विजिट क्लिक, यहाँ पे क्लिक करना है तो आप यहाँ पे कौन सी सेटिंग यहाँ पे चूज़ करना चाहते हैं यहाँ पे ओपन हो जाएगी। आपने थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है, ठीक है। फिर आप यहाँ पे यूट्यूब भी सिलेक्ट कर सकते हैं, मैं फॉर एग्जांपल मैं यूट्यूब सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर यहाँ पे टेक्स्ट फ़ॉन्ट्स भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, कौन सा फ़ॉन्ट्स आप यूज़ करना चाहते हैं, यहाँ पे फ़ॉन्ट्स का ऑप्शन भी यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। मैंने सेलेक्ट कर लिया है। फिर फ़ॉन्ट्स कलर आप यहाँ से अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, जो फ़ॉन्ट जिस जिस भी कलर का आप फ़ॉन्ट्स रखना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं रखना चाहता हूँ ब्लू, ठीक है, ओके, बैक करते हैं, not now, जैसे यहाँ पे ब्लू का आ गया के न्यूज़ टैग में, यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मेरा यूट्यूब यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है, समझ गए ना। इस तरह ये ट्रिक वर्क करती है। अगर आपको आज का वीडियो मेरा पसंद आया होगा, पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।